Hello guys, this is Mayank, assistant professor geography. आज से मैं बीए geography semester 4th जो टॉपिक है हमारा Economic Geography, उससे रिलेटेड सारी वीडियोस का मैं शुरुआत कर रहा हूँ। इन वीडियोस में मैं Economic Geography का सारा सिलेबस डिस्कस करूँगा एमसीक्यू फॉर्मेट में, और जो भी एमसीक्यू मैं कराऊँगा उसका एक्सप्लेनेशन साथ में दे रखा होगा, ठीक है। उस पूरे जो भी एमसीक्यू होगा उससे संबंधित जितने भी उस, अ, जो डायमेंशन होंगे, जो भी डायमेंशन क्रिएट होंगे उन सभी का मैं एक्सप्लेनेशन दूँगा, ताकि उससे रिलेटेड कोई और एमसीक्यू अगर आपके पेपर में आए तो आप सॉल्व कर लें, ठीक है। और ये नई एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 के सिलेबस के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। और क्योंकि आगरा यूनिवर्सिटी में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में आपका जो पेपर इस साल होने जा रहा है Economic Geography 4th semester का, वो आपका एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा जहाँ तक संभावना है, तो मैं उसी टाइप से, अ, सारा सिलेबस डिस्कस करेंगे, ठीक है। और बहुत ही कम समय में ये आपके सारे वीडियोस अवेलेबल हो जाएँगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं अपना, सबसे पहले हम सिलेबस को डिस्कस करते हैं, उसके बाद जो भी यूनिट फर्स्ट के, यानी सबसे पहले हम यूनिट फर्स्ट को उठाएँगे और उसी क्रम में चलता रहेगा। तो यूनिट फर्स्ट के जो भी क्वेश्चंस हैं उनको अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं। और जिसको भी मेरे ये वीडियोस पसंद आए, ठीक है, आप अधिक से अधिक, अ, अपने सहपाठियों तक इन सारे वीडियोस को फॉरवर्ड करिए, ठीक है, ताकि वो भी इन वीडियोस से हेल्प ले सकें। और वीडियोस को लाइक करिए, ठीक है, चैनल को आप सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है, और अधिक से अधिक लोगों को इससे जोड़िए, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं अपना बीए geography semester 4th का सिलेबस। ये हमारा सिलेबस है हमारे सामने। यूनिट फर्स्ट में आप पढ़ेंगे meaning, concepts and approach of economic geography. हमारा इस साल का जो टाइटल है, पेपर का टाइटल है, वो Economic Geography। Economic Geography अर्थ, इसका जो हिंदी में शाब्दिक अर्थ है that is aarthik bhugol, ठीक है। aarthik bhugol यानी ये ह्यूमन ज्योग्राफी की ब्रांच है, ये अभी हम सारा कुछ डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यूनिट फर्स्ट में हम मीनिंग पढ़ेंगे कि aarthik bhugol होता क्या है, उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स, किस तरीके की अप्रोचेस फॉलो होती हैं Economic Geography में। अब उसके बाद agriculture regions of the world, जिसमें हम बिटलेसी का क्लासिफिकेशन देखेंगे, ठीक है, यानी किस किस तरीके से कौन कौन से एग्रीकल्चर रीजन का जो क्लासिफिकेशन किया है बिटलेसी ने, मेनली बिटलेसी का क्लासिफिकेशन देखेंगे हम, ठीक है। ये हमारे यूनिट फर्स्ट का सिलेबस रहेगा। उसके बाद यूनिट सेकंड में हम रिसोर्सेस, सारे रिसोर्सेज पढ़ेंगे, उनका मतलब क्या होता है, संसाधन, अर्थात हिंदी में संसाधन कहते हैं रिसोर्सेज को, तो उसका अर्थ क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, क्लासिफिकेशन कैसे होता है, ठीक है।
Spatial organisation of economic activities और रिसोर्स बेस्ड जो इकोनॉमीज़ हैं उनका हम क्लासीफाइड कैसे कर। यूनिट सेकंड में हमने रिसोर्स देखा, उसके मीनिंग, कॉन्सेप्ट, क्लासिफिकेशन, ये सारी चीज़ें देखी। सॉरी, यूनिट सेकंड में। यूनिट थर्ड में हम पढ़ेंगे Economic ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्पेस, ठीक है, यानी किसी भी एक जगह पे, चाहे वो इंडिया हो, पाकिस्तान हो या और भी जो भी कंट्री हैं, चाहे ग्लोबली, ठीक है, उस जो स्पेस है, ठीक है, उसमें कैसा कैसा Economic ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, फॉरेस्ट्री क्या है, फिशिंग क्या है, माइनिंग activities क्या है। अब इन सब चीज़ों में हम यहाँ डब्ल्यू टी ओ भी पढ़ेंगे, ठीक है, I am D भी पढ़ेंगे या यू एन सी डी भी पढ़ेंगे, ओ ई सी डी पढ़ेंगे, ये सारे जो भी वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं इन सभी को स्टडी करेंगे, ठीक है, Economic ऑर्गेनाइजेशन में। यूनिट फोर में हम पढ़ेंगे agriculture typologies, agriculture land use model, और जो हम मॉडल पढ़ेंगे मेनली हम पढ़ेंगे वॉन थ्यूनन के, यानी अभी तक हम दो मॉडल पढ़ने वाले हैं, एक डरवेंट बिटलेसी का मॉडल, ठीक है, जिसमें एग्रीकल्चर रीजन्स को दिखाया जाएगा किस किस एरिया में कौन सा एग्रीकल्चर रीजन डोमिनेट करता है, ठीक है, या जे एच वॉन थ्यूनन का मॉडल, ठीक है, यानी जो एग्रीकल्चर लैंड यूज़ मॉडल है, ठीक है, किस टाइप में कौन से एरिया में किस तरीके का एग्रीकल्चर होगा, तो ये है अपने वॉन थ्यूनन ने दे रखा है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट यूनिट फिफ्थ पे। यूनिट फिफ्थ में हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज़, ठीक है, उद्योगों के किस किस उद्योग कितने कितने प्रकार के होते हैं। अब जो उद्योग हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको उनकी जो लोकेशन है, यानी वो उद्योग कहाँ पे स्थापित किए जाएं, उससे संबंधित कारक, ठीक है, कि कोई भी इंडस्ट्री लगानी है तो वहाँ का रॉ मटेरियल होना चाहिए, कच्चा माल होना चाहिए, वहीं पे इंडस्ट्री जा सकता है, या कहाँ पर, अ, एनर्जी है, ठीक है, बिजली, पानी सप्लाई, ये सारी चीज़ें, कहाँ, अ, बैंक यानी बैंकिंग फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ कितने आपके हित में हैं। जब ये सारी चीज़ें एक्युमुलेटेड फैक्टर्स, जो भी फैक्टर ऑफ लोकेशन में इंडस्ट्रीज़ के जो भी फैक्टर्स हैं, अगर आपके फेवरेबल हैं तो आप वहीं पर इंडस्ट्री लगाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यानी अगर इंडिया की बात करें तो जो आठ agri major agriculture regions, sorry, आठ इंडस्ट्रियल रीजन्स हैं, तो उन रीजन्स में ही क्यों इंडस्ट्री लगातार डेवलप हो रही हैं। जैसे मुंबई का रीजन है, दिल्ली नोएडा वाला रीजन है, ठीक है, ऐसे ही आपका, अ, अहमदाबाद वाला रीजन है गुजरात में। ऐसे करके टोटल आठ मेजर रीजन्स हैं इंडिया में इंडस्ट्रीज़ के। तो इंडस्ट्री वहाँ पे ही क्यों, अ, इंडस्ट्री लगातार ग्रो कर रही हैं, दूसरी जगह पे क्यों नहीं जा रही, ठीक है। तो ये फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से इंडस्ट्री एक जगह पे एक्युमुलेटेड हो गई हैं। तो वो कौन-कौन से फैक्टर हैं, चाहे वो ज्योग्राफिकल फैक्टर हो सकते हैं या फिर नॉन ज्योग्राफिकल फैक्टर हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। Iron and steel industry, mainly अब एक इंडस्ट्री को देखेंगे, जिस लोहे एवं इस्पात वाली इंडस्ट्री को, ठीक है, यानी लोहे एवं इस्पात वाली इंडस्ट्री को, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को और शुगर इंडस्ट्री, मेनली हम इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखेंगे, ठीक है। और टाइम मिला तो ग्लोबली भी हम बात करेंगे इन सारी इंडस्ट्रीज़ की, ठीक है। Iron industrial, iron and स्टील इंडस्ट्री इंडिया में कहाँ कहाँ स्थित है, ठीक है, उसकी वजह से क्या क्या इफेक्ट पड़ रहा है, माइग्रेशन पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कैसे हो रहा है उन सारी इंडस्ट्रीज़ की वजह से, तो ये सारी चीज़ें देखेंगे। थ्योरी ऑफ इंडस्ट्रियल लोकेशन, ये तीसरी थ्योरी आ गई हमारी अल्फ्रेड वेबर की, ठीक है। ये अल्फ्रेड वेबर की थ्योरी है जो नेट जे आर एफ या यू जी सी वाले जो भी एग्ज़ाम्स हैं या फिर यूपी हायर एजुकेशन कमीशन का एग्ज़ाम है या पी जी टी का एग्ज़ाम है, इन सब में जो मेनली जो नेम से दे रखे हैं, जैसे जे एच बॉन्थ्यूनन का मॉडल या बिटलेसी का मॉडल या अल्फ्रेड वेबर का मॉडल, इन सब सारे मॉडल्स के एक एक निचोड़ मैं यहाँ इन वीडियोस में लेके आऊँगा, ठीक है। इसके बाद फिर आपको कुछ और नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। यूनिट सिक्स में हम देखेंगे वर्ल्ड ट्रांसपोर्टेशन, यानी जो परिवहन का जो ट्रांसपोर्टेशन है विश्व लेवल पर, ठीक है, चाहे सी रूट्स हों, मेजर ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ के बारे में देखेंगे, ठीक है। यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ से, या फिर आपस में मिलाने को आ जाता है। जैसे यूरोप में बहुत सारी रेलवेज़ हैं, ठीक है, यूरोप से एशिया को कनेक्ट करती हैं, ठीक है, कुछ एशिया से आपकी रशिया की तरफ जाती हैं, मेनली आपका चाइना से रशिया वाली, या रशिया को आपस में एक छोर से दूसरे छोर पे कनेक्ट करने वाली हैं, ठीक है, या यूरोप से ईस्ट एशिया वाली हैं। तो इन सारी रेलवे लाइंस जो मेजरली पूछी जाती हैं, ठीक है, नॉर्थ अमेरिकन्स की रेलवे लाइंस, जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ हैं मेनली जो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट्स में जाती हैं, उनके आप नाम्स पूछ लेते हैं, ठीक है। एक तरफ आपको नाम दे रखा होगा सारी रेलवेज़ का, दूसरी तरफ मिलाना होगा कि यहाँ से स्टार्ट होती है और यहाँ पे आके ख़त्म होती है, एक शहर से दूसरी शहर में। तो आपको ऐसे मिलाने को आता है क्वेश्चन। ये U P P G T G I C वाले एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, ठीक है, ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज। यूनिट अगर सेवन की बात करें तो हम डब्ल्यू टू ओ देखेंगे, world trade organisation, international trade के बारे में देखेंगे, ठीक है, किस तरीके का पैटर्न फॉलो हो रहा है, ट्रेंड्स किस तरीके का है, इन सारी चीज़ों में। यूनिट अगर हम एट की बात करें तो ये हमारी लास्ट यूनिट रहेगी, इसमें हम इफेक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन देखेंगे, ठीक है, कि ग्लोबलाइजेशन का डेवलपिंग कंट्रीज़ पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, यानी सारा अगर विश्व एक ही है, ठीक है, ग्लोबलाइजेशन का क्या मतलब होता है, वसुधैव कुटुम्बकम, यानी सारी वस्तु एक कुटुंब है, ये सिंपल वर्ड है ग्लोबलाइजेशन का। तो अगर ये सारा वर्ल्ड एक दूसरे से कनेक्टेड है, चाहे वो सोशियो सोशल फॉर्म में है, चाहे इकोनॉमिकली, ठीक है, किसी भी तरीके से, तो उसका डेवलपिंग कंट्रीज़ पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, विकासशील देशों पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, तो ये आपकी यूनिट एट रहेगी। अब इन सारे यूनिट्स के मैं क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, एमसीक्यू सॉल्व करूंगा और उनके साथ उनकी एक्सप्लेनेशन भी देता रहूँगा, ठीक है। तो आप शुरुआत करते हैं यूनिट फर्स्ट की।
यह है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। और ये जो क्वेश्चंस हैं मेनली, अ, कुछ बुक से उठाए हुए हैं और दूसरा मेनली ये कृष्णा पब्लिकेशन से एक, अ, बुक है, उससे ये सारे क्वेश्चंस ड्राइव किए गए हैं, ठीक है। तो आप चाहें तो उस बुक को भी रेफ़र कर सकते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आर्थिक भूगोल शाखा है, ठीक है। यानी इसमें पूछा हुआ है कि आर्थिक भूगोल किस भूगोल की शाखा है, ठीक है। ऑप्शन ए है भौतिक भूगोल की शाखा है, मानव भूगोल की शाखा है, सांस्कृतिक भूगोल की शाखा है, या इनमें से कोई नहीं। अगर इंग्लिश में बात करूं तो economic geography is a branch of physical geography, human geography, culture geography या नन ऑफ these. अब इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं सारा चीज़ एक बार डिस्कस करता हूं कि ज्योग्राफी आखिर है क्या, ठीक है। ज्योग्राफी की शुरुआत कहाँ से हुई, उसकी क्या-क्या ब्रांचेस हैं और उन ब्रांचेस के क्या-क्या सब ब्रांचेस हैं, ठीक है, कितनी कितनी शाखाएं हैं, मैं पूरा भूगोल बटा हुआ है। तो चलिए शुरुआत उसी को हम डिस्क्राइब करते हैं। अगर हम बात करें तो ज्योग्राफी जो शब्द दिया है वो आपका इरेटोस्थनीज ने दिया है, ठीक है। और ये कौन थे? ये आपके ग्रीक स्कॉलर रहे हैं थर्ड सेंचुरी बीसी, यानी आज से, आज इक्कीस, इक्कीसवीं सेंचुरी चल रही है, आज से तीन, इक्कीस यानी चौबीस सौ साल पहले की बात, ठीक है। यानी आज से चौबीस सौ साल पहले इरेटोस्थनीज एक ग्रीक स्कॉलर थे, उन्होंने ये ज्योग्राफी शब्द कॉइन किया है, ठीक है। ज्योग्राफी का हिंदी रूपांतरण होता है भूगोल, ठीक है। अब ज्योग्राफी जो वर्ड दिया है ये दो ग्रीक शब्दों से मिलके बना है। एक शब्द होता है आपका जी, दूसरा होता है ग्राफिन। जी या जी ओ, जी ई ओ, ठीक है, जी ओ। जी का अर्थ होता है दी अर्थ या पृथ्वी, ठीक है। ये आपका ग्रीक वर्ड था, इसका इंग्लिश में मतलब होता है दी अर्थ। ग्राफिन का मतलब होता है आपका टू डिस्क्राइब, अर्थात पृथ्वी के बारे में बताना या विवेचना करना, ठीक है। भूगोल का ये शाब्दिक अर्थ है, ठीक है। अब समय के साथ साथ इसकी जो डेफिनेशन है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव आया। आजकल जो डेफिनेशन सबसे ज़्यादा एक्यूरेट माना जाता है वो आपका है अलेक्जेंडर बॉन, सॉरी, अभी जो सबसे ज़्यादा जो डेफिनेशन एक्यूरेटली मानी जाती है ज्योग्राफी की, तो वो है आपकी रिचर्ड हर्टसोन, हर्टसोन की, ठीक है। उन्होंने अपनी book perspective on nature of geography में, जो 1959 में उन्होंने अपनी बुक लिखी थी, उसमें डेफिनेशन दिया है ज्योग्राफी की कि geography is, geography is concern to provide, geography is concern to provide an accurate, an accurate, orderly, rational description and interpretation of the variable character of the earth surface. यानी कि जो भी अर्थ सरफेस पे जितने भी वेरिएबल करेक्टर्स हैं उनका accurate, orderly and rational description करना या इंटरप्रिटेशन करना, ये ज्योग्राफी कहलाता है। अगर हिंदी में बात करूँ तो भूगोल का उद्देश्य धरातल की यानी अर्थ सरफेस की प्रादेशिक या क्षेत्रीय भिन्नता, यानी अर्थ सरफेस पर रीजन बाई रीजन जो भी डिफरेंसेस हैं, ठीक है, चाहे क्लाइमेटोलॉजी के फील्ड में, चाहे जियोमॉर्फोलॉजी, चाहे ओशनोग्राफी, ठीक है, टोपोग्राफिकल, ये जितने भी डिफरेंसेस हैं धरातल पर, उनका वर्णन करना एवं व्याख्या करना, ये आपका भूगोल कहलाता है, ठीक है। ये रिचर्ड हर्टसोन की डेफिनेशन है जो उन्होंने 1959 में दी थी, ठीक है। अभी हमने ज्योग्राफी समझा कि ज्योग्राफी किस, जो जो वर्ड है ज्योग्राफी वो इरेटोस्थनीज ने दिया थर्ड सेंचुरी बीसी में, जो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है जियो प्लस ग्राफी, ठीक है, जिसका अर्थ होता है अर्थ के सरफेस को डिस्क्राइब करना, ठीक है। उसके बाद हमने रिचर्ड हर्टसोन की डेफिनेशन को पढ़ा। अब हम पढ़ते हैं कि ज्योग्राफी की क्या-क्या शाखाएं हैं, ठीक है। ज्योग्राफी को दो हिस्सों में कब तोड़ा गया, मेनली जब से ज्योग्राफी बना है उसके बाद जो फोकस रहा है हमारा स्टडी का वो फिजिकल ज्योग्राफी रहा है, ठीक है, भौतिक भूगोल रहा है। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी या ट्वेंटी सेंचुरी के वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद मानव भूगोल की तरफ हम शिफ्ट हुए हैं, ठीक है। और या फिर ट्वेंटी नाइनटीन सेंचुरी से बोल सकते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी के बाद जब से अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट या कार्ल रिटर जो आधुनिक युग के भूगोल के संस्थापक माने जाते हैं, वो उनका आगमन हुआ जर्मनी में, तो वहाँ से भूगोल का एक नया अध्याय स्टार्ट हुआ जिसे हम मानव भूगोल बोलते हैं, ठीक है। यानी मानव भूगोल एक अलग डिसिप्लिन की फॉर्म में, एक अलग ब्रांच की फॉर्म में उदय हुआ, ठीक है। ऐसे ही मानव भूगोल में हमारा Economic Geography जिसे हम पढ़ने जा रहे हैं इस यूनिट या बी ए 4th semester में, वो मेनली नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी के जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ, प्रथम विश्व युद्ध हुआ, उसके बाद से स्टडी करना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो अब हम ज्योग्राफी की मेनली दो शाखाएं हैं, ठीक है, यानी भूगोल की दो शाखा हैं। पहली शाखा है फिजिकल ज्योग्राफी, दूसरा है ह्यूमन ज्योग्राफी। फिजिकल ज्योग्राफी को हिंदी में भौतिक भूगोल कहा जाता है, ह्यूमन ज्योग्राफी को हम मानव भूगोल बोलते हैं, ठीक है। फिजिकल या नेचुरल ज्योग्राफी भी बोलते हैं इसे, ठीक है, या प्राकृतिक भूगोल भी बोला जाता है इसे हिंदी में। जो फिजिकल ज्योग्राफी है इसमें हम सारी वो सारी चीज़ों को स्टडी करेंगे जो नेचर ने हमें दी हैं, ठीक है। चाहे आपका क्लाइमेट हुआ, ठीक है, चाहे ओशियंस हुए, समुद्र हुए या वाटर हुआ, ठीक है, चाहे आपका धरातल हमारा सरफेस हुआ, धरातल पर पाई जाने वाली इरेगुलरिटीज़ हुई, पहाड़ हुए, मैदान हुए, पठार हुए, इन सारी चीज़ों का अध्ययन करना जो प्रकृति ने दिया है वो सब किस में आता है, फिजिकल ज्योग्राफी में, ठीक है, या भौतिक भूगोल में, ठीक है। जो चीज़ें भौतिक रूप से पृथ्वी पर मौजूद हैं उनका अध्ययन करना क्या कहलाता है, भौतिक भूगोल। जबकि जो जिसमें ह्यूमन एंगल जुड़ जाता है, जिसमें मानव का अंतर, मानव का और पर्यावरण, मानव और उसके पर्यावरण का अंतर संबंध पढ़ने लग जाते हैं जिस ब्रांच में, वो कहलाता है मानव भूगोल या ह्यूमन ज्योग्राफी, ठीक है। यानी फिजिकल ज्योग्राफी को जब हम मानव अपनी क्रियाकलापों से, अपनी गतिविधियों से चेंज करने की कोशिश करते हैं समय के साथ, ठीक है, और इन सब चीज़ों का जब अध्ययन किया जाता है तो वो कौन सी सब्जेक्ट बन जाती है, ह्यूमन ज्योग्राफी, ठीक है।
तो ह्यूमन ज्योग्राफी क्या पढ़ेगी? ह्यूमन ज्योग्राफी क्या होता है? It is the inter relationship between human and its environment, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कि आ, जो मनुष्य और उसका जो पर्यावरण है उसके बीच का जो अंतर संबंध है उसको पढ़ना मानव भूगोल कहलाता है, ठीक है। अब हम जो फिजिकल ज्योग्राफी यानी इस ब्रांच की फिर से सब ब्रांचेस देखते हैं, यानी भौतिक भूगोल भी कई शाखाओं में बटा हुआ है। जैसे उसकी पहली शाखा आती है जियोमॉर्फोलॉजी, ठीक है, जिसमें हम, जिसका हिंदी में अर्थ होता है भू आकृति विज्ञान। जियो का अर्थ होता है भू यानी पृथ्वी, मॉर्फो का अर्थ होता है आकृति, विभिन्न प्रकार के स्वरूप, और लॉजी का अर्थ होता है साइंस या विज्ञान, ठीक है। तो इसका हिंदी में अर्थ क्या हो गया? भू आकृति विज्ञान। इसमें हम पृथ्वी की धरातल की अनेक जो अलग-अलग लैंडफॉर्म्स बनेंगे, जो अलग-अलग आकृतियाँ बनेंगी, उनका अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो ये एक हो गया जियोमॉर्फोलॉजी। सेकंड होता है क्लाइमेटोलॉजी, जिसमें हम क्या पढ़ते हैं? जलवायु के बारे में, क्लाइमेट के बारे में, मानसून्स के बारे में, टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, ठीक है, ह्यूमिडिटी, प्रेशर, हवा, ठीक है, और वायु का मूवमेंट, विंड मूवमेंट्स, इन सारी चीज़ों का स्टडी किसमें किया जाता है? क्लाइमेटोलॉजी में, ठीक है। ये जलवायु विज्ञान है, ठीक है। इसी प्रकार से इसकी और भी ब्रांचेस हैं, जैसे ओशनोग्राफी, जिसमें हम जो पानी है, ठीक है, पृथ्वी की धरातल पर जो भी पानी मौजूद है उस सब चीज़ों का स्टडी करते हैं, ठीक है। इसे हिंदी में बोलते हैं सामुद्रिक विज्ञान, ठीक है। इसमें हम ओशन के अंदर जो भी फीचर्स हैं, जो भी लैंडफॉर्म्स हैं, उनका स्टडी करेंगे हम। ओशियंस की करंट की स्टडी करेंगे, ठीक है, जलधाराओं का, जलधाराओं को पढ़ेंगे हम, ज्वार भाटाओं को पढ़ेंगे, सैलिनिटी जो लवणता पाई जाती है पानी में, समुद्र के जल में, उसको पढ़ेंगे, ठीक है, डेंसिटी को पढ़ेंगे उसकी, ठीक है। इन सब चीज़ों का अध्ययन किसमें होगा? ओशनोग्राफी में। इसी प्रकार से सॉइल ज्योग्राफी यानी मृदा का विज्ञान, ठीक है, मिट्टी में किस किस तरीके के न्यूट्रिएंट्स हैं, जो सॉइल है उसके कितने होराइजन्स होते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों का हम सॉइल ज्योग्राफी में अध्ययन करेंगे। इसी प्रकार से बायोज्योग्राफी, जिसमें जैव भूगोल है, जिसमें हम प्लांट ज्योग्राफी या एनिमल ज्योग्राफी पढ़ेंगे, या जू ज्योग्राफी या फाइटो या जो ज्योग्राफी, इन दोनों चीज़ों का अध्ययन करेंगे बायोज्योग्राफी यानी जैव भूगोल में। इसी प्रकार से इसके और भी ब्रांचेस हैं, जैसे इन्वायरमेंटल ज्योग्राफी, ठीक है। तो हमने ये एरो लगा रखा है, यानी फिजिकल ज्योग्राफी की और भी ब्रांचेस अभी मौजूद हैं, अभी हम इतना डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही मानव भूगोल, अगर नाइनटीन सेंचुरी के बाद मानव भूगोल उदय हुआ नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में, तो मानव भूगोल में मेनली हम पढ़ते हैं हिस्टोरिकल ज्योग्राफी। हिस्टोरिकल ज्योग्राफी का मतलब होता है यानी कोई भी फेनोमेना, कोई भी एक गतिविधि हो रही है, ठीक है, प्राकृतिक गतिविधि हो रही है, तो उसका हिस्टोरिकल हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देखते हैं, उसका इतिहास क्या रहा है, किसी भी गतिविधि का इतिहास क्या रहा है और उससे ह्यूमन पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है, ठीक है, या फिर ह्यूमन ने उस फेनोमेना पे क्या इम्पैक्ट डाला है, इस चीज़ को हम स्टडी किसमें करेंगे? हिस्टोरिकल ज्योग्राफी में, ठीक है। पॉलिटिकल ज्योग्राफी, इसमें हम लैंड, बाउंड्रीज, नेशन, राष्ट्र क्या होता है, बाउंड्रीज कितने प्रकार की होती हैं, ठीक है, जियोपॉलिटिक्स कैसी होती है, उसका नेचर क्या है, किस तरीके से इम्पैक्ट पड़ता है, इंटरनेशनल रिलेशंस, इन सब चीज़ों का इसमें स्टडी किया जाता है। एक चीज़ मैं यहाँ क्लियर कर लूँ कि ज्योग्राफी क्या है।
ज्योग्राफी की जो अप्रोच रहेगी उसकी अप्रोच होता है स्पेशियल अप्रोच, ठीक है। स्पेशियल का मतलब होता है यानी ये ज्योग्राफी तब आएगा जब स्पेस आएगा, ठीक है। यानी अगर किसी भी स्पेस का स्टडी किया जा रहा है, स्पेस यानी किसी भी जगह की स्टडी की जा रही है, कहीं पर भी हम किसी भी जगह की स्टडी करेंगे वहाँ ज्योग्राफी ऐड हो गया, यानी हम वहाँ का ज्योग्राफी भूगोल पढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री की जो अप्रोच होती है वो होती है टेम्पोरल अप्रोच। टेम्पोरल अप्रोच का मतलब होता है टाइम। टेम्पोरल से आप शाब्दिक निकालेंगे टाइम से, ठीक है। यानी जब हम समय के बारे में पढ़ेंगे इसका मतलब है कि हम इतिहास पढ़ रहे हैं, लेकिन जब हम स्पेस यानी जगह के बारे में पढ़ेंगे तो इसका मतलब है कि हम ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है, भूगोल पढ़ रहे हैं। तो अब जितना भी जैसे हम पॉलिटिकल ज्योग्राफी है, इसका मतलब क्या है, हम पॉलिटी पढ़ रहे हैं किसके टर्म्स में, किसी स्पेस के टर्म्स में, यानी किसी जगह के ऊपर, किसी देश के ऊपर, या चाहे इंडिया के ऊपर ले लो या कोई एशिया के ऊपर ले लो, चाहे पूरे वर्ल्ड की हम पॉलिटिकल ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, ठीक है। यानी उसमें कहीं ना कहीं स्पेस का महत्व रहेगा, ठीक है। ऐसे ही सोशल ज्योग्राफी, ठीक है। अब इसमें हम धर्म पढ़ेंगे, समाज पढ़ेंगे, सोसाइटी किस तरीके की होती है, उसके फीचर्स क्या हैं, रिलीजन क्या है, कास्ट क्या है, एजुकेशन किस तरीके का है। तो ये सारी चीज़ों का स्टडी करना किसी भी पर्टिकुलर स्पेस के ऊपर, किसी जगह के ऊपर, और उसका डिस्ट्रीब्यूशन देखना, उसका पैटर्न देखना, ठीक है। इन सब ये सारी चीज़ किस में आती है, सोशल ज्योग्राफी में। हिंदी में इसे सामाजिक भूगोल बोलते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आपका जो हमारा टॉपिक है इस बार का यूनिट बी ए 4th semester का, that is economical geography, ठीक है। इकोनॉमिकल ज्योग्राफी या Economic geography, इसका अर्थ होता है आर्थिक भूगोल, जिसमें हम धन के बारे में पढ़ेंगे, पैसे के बारे में पढ़ेंगे, यानी जितनी भी हमा-, हमारी जो भी आर्थिक गतिविधियां हैं, जो भी हमारी गतिविधियां हैं, उससे जो पैसा कम रहा है, ठीक है, तो उस यानी उस चीज़ों को हम स्टडी करेंगे, जिसमें हम जैसे इसकी बहुत सारी सब ब्रांचेस भी हैं, जैसे एग्रीकल्चर ज्योग्राफी। पहले मैं क्लियर कर दूं कि कोई भी एक्टिविटी यानी कोई भी आप गतिविधि कर रहे हैं, कोई भी कार्य कर रहे हैं, अगर उससे पैसा आप नहीं कमा पा रहे हैं तो वो एक Economic activity नहीं होती, वो आर्थिक गतिविधि में नहीं आती, तो वो Economic geography में भी नहीं आएगा। Economic geography में केवल मानव की वो गतिविधियाँ आएंगी जिनसे आप, अ, रिसोर्सेज बना पा रहे हैं या जिससे आप पैसा कमा पा रहे हैं, ठीक है। जैसे एग्रीकल्चर ज्योग्राफी, आप एग्रीकल्चर कर रहे हैं, ठीक है, उससे जो धन कमा रहे हैं तो वो सारा किसके अंदर आ जाएगा, इकोनॉमिकल ज्योग्राफी के अंदर। इसी प्रकार से इकोनॉमिकल ज्योग्राफी की और भी सब ब्रांचेस हैं, जैसे इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी, रिसोर्स ज्योग्राफी, ठीक है, संसाधन भूगोल, मार्केटिंग ज्योग्राफी, टूरिज्म ज्योग्राफी, ठीक है, पर्यटन भूगोल आदि, ठीक है। ऐसे करके बहुत सारी इकोनॉमिकल ज्योग्राफी की भी सब ब्रांचेस हैं। जैसे अगर हमने बात की, एक बार फिर से रिकॉल कराएं तो ज्योग्राफी की दो ब्रांचेस होती हैं, फिजिकल ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी, ठीक है, भौतिक भूगोल, मानव भूगोल। भौतिक भूगोल की हमने बहुत सारी ब्रांचेस देखी, उसी प्रकार से ह्यूमन ज्योग्राफी भी बहुत सारी ब्रांचेस देखी। तो उनमें से जो मानव भूगोल है उसकी जो ब्रांचेस हैं उसकी एक ब्रांच है इकोनॉमिकल ज्योग्राफी, ठीक है।
अब इकोनॉमिकल ज्योग्राफी की भी बहुत सारी ब्रांचेस हैं, जैसे agriculture geography, industrial geography, resource, marketing, tourism आदि, ठीक है। तो ये सारी हमने स्टडी किया कि Economic geography भूगोल का किस तरीके से पार्ट है, ठीक है। इसके साथ साथ हम और भी ब्रांचेस देखते हैं मानव भूगोल की, जैसे पॉपुलेशन ज्योग्राफी, ठीक है, सेटलमेंट ज्योग्राफी, जैसे अधिवास भूगोल बोला जाता है, ठीक है, यानी ह्यूमन कैसे रहता है, रूरल, रूरल में रह रहा है, यानी गांव में ग्रामीण परिवेश कैसा है, शहरी परिवेश कैसा है, उसके घर मकान किस तरीके से बना हुआ है, किस तरीके का वहाँ का डिस्ट्रीब्यूशन है मकानों का, ठीक है, घरों का। तो ये सारी चीज़ें हम सेटलमेंट में पढ़ लेते हैं, सेटलमेंट ज्योग्राफी। ऐसे ही जेंडर ज्योग्राफी, ठीक है। अभी तक हमने ज्योग्राफी देखा, ज्योग्राफी किसने दिया, ज्योग्राफी की क्या क्या ब्रांचेस होती हैं, भौतिक भूगोल होता है, मानव भूगोल होता है। अब भौतिक भूगोल की भी अलग अलग ब्रांचेस देखी, जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी आदि। इसी प्रकार से हमने मानव भूगोल की भी बहुत सारी शाखाएं देखी, जिसमें आपका ऐतिहासिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, उसी में एक आता है आपका आर्थिक भूगोल, ठीक है। अब आर्थिक भूगोल की भी बहुत सारी ब्रांचेस देखी हमने, जैसे इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी, ठीक है, जैसे आपका एग्रीकल्चर ज्योग्राफी, कृषि भूगोल, जैसे आपका टूरिज्म ज्योग्राफी या पर्यटन भूगोल आदि, ठीक है। अब उसमें से हम केवल एक ब्रांच पढ़ रहे हैं, Economic geography या आर्थिक भूगोल, ठीक है। अब Economic geography की यहाँ मैंने बहुत सारी डेफिनेशन दे रखी हैं। अगर सिंपल बताऊँ तो वो भूगोल जिसके अंदर हम मानव की आर्थिक क्रियाकलापों का अध्ययन करते हैं, ठीक है, और उसका इम्पैक्ट हम ह्यूमन पे देखते हैं, ह्यूमन या नेचर, ह्यूमन या उसके पर्यावरण पर मानव की आर्थिक गतिविधियों का जो प्रभाव है वो ही मानव पर किस प्रकार से पड़ रहा है और मानव का जो पर्यावरण है उस पर किस प्रकार से पड़ रहा है, इन सब चीज़ों का अध्ययन करना क्या कहलाता है, आर्थिक भूगोल। अगर हम स्कॉलर्स या ज्योग्राफर के हिसाब से देखें उन्होंने क्या क्या डेफिनेशन दिए हैं, तो अगर हम पाउंड्स की बात करें, ये पाउंड्स एक इकोनॉमिकल ज्योग्राफर हैं, उनके अनुसार आर्थिक भूगोल भूपृष्ठ पर मानव की उत्पादक क्रियाओं के वितरण का अध्ययन करता है, ठीक है। यानी मानव की जो भी उत्पादक क्रियाएं हैं, जहाँ से मानव कुछ ना कुछ उत्पादन कर रहा है, उनके वितरण का, यानी जो वो क्रिया कर रहा है वो उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से हो रखा है, उनका अध्ययन करता है, ठीक है, आर्थिक भूगोल। तथा यह क्रियाएं किस प्रकार की हैं, ये प्राथमिक क्रियाएं हैं, द्वितीय क्रियाएं तथा तृतीय क्रियाएं होती हैं, ठीक है। यानी पाउंड्स के अनुसार आर्थिक भूगोल भूपृष्ठ पर मानव की उत्पादक क्रियाओं के वितरण का अध्ययन करता है, और वो क्रियाएं कौन सी हैं, वो है प्राथमिक क्रिया, द्वितीय क्रिया या तृतीय क्रिया। अब ये क्रिया प्राथमिक, द्वितीय की तृतीय क्या होती है ये अभी जल्दी बताएंगे हम, ठीक है, इसी वीडियो में। या इंग्लिश में अगर हम बात करें तो economic geography is concerned with distribution of man's productive activities, ठीक है, यानी मैन जो ह्यूमन बीइंग है उसका जो प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं, जिससे कुछ ना कुछ वो प्रोड्यूस कर रहा है, उसका फैलाव कैसे है ओवर the earth surface, यानी उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो रखा है, ठीक है। These activities are primary, secondary and tertiary activities, ठीक है। अब प्राइमरी एक्टिविटीज़, सेकेंडरी, टर्सरी, ये एक्टिविटीज़ क्या होती हैं वो इसी वीडियो में आप जानेंगे, ठीक है। ये है पाउंड्स की डेफिनेशन, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम डेफिनेशन पढ़ते हैं दूसरे स्कॉलर की।
यह है गोड्स के अनुसार, ठीक है, ये विलियम गोड्स थे, उनके अनुसार aarthik bhugol विश्व के विभिन्न क्षेत्रों की उन विशेषताओं का वैज्ञानिक विवेचन करता है जिनका वस्तुओं के उत्पादन पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। अब दो डेफिनेशन से आप क्लियरली जान रहे हैं कि किसी भी चीज़ का उत्पादन होगा, ठीक है, यानी मानव कुछ काम कर रहा है और उससे क्या हो रहा है, किसी चीज़ का उत्पादन हो रहा है, उसका वितरण कैसे है, उसका वितरण पृथ्वी के धरातल पर कैसे है। यानी आप कोई भी Economic activities कर रहे हैं या जहाँ से कुछ ना कुछ, आप सिंपल मान लो कि आप एक, आप कोई मान लो कि आप खेती करते हैं, ठीक है, कृषि कर रहे हैं और गेहूं की खेती कर रहे हैं, तो आप गेहूं का क्या कर रहे हैं, उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है। अब गेहूं या चावल जो भी हैं, बहुत सारे खाद्यान्न हैं, अगर उनका उत्पादन हो रहा है तो हम उनका क्या देखेंगे कि जैसे इंडिया के परिप्रेक्ष्य में हम बात करें उसी उत्पादन की, कि मान लो ये हमारे इंडिया है, ठीक है, इस तरीके से अगर हमारे ये मान लो इंडिया है तो उसका उत्पादन कैसे हो रहा है कि जैसे गेहूं का उत्पादन यहाँ सबसे ज़्यादा होता है पंजाब या वेस्ट यूपी में, ठीक है, ये इधर वाले एरिया में, साउथ वाले में बहुत कम उत्पादन हो रहा है एग्रीकल्चर का। तो ये हम क्या दिखा रहे हैं यहाँ इस जो मैप में मैंने बना के क्या दिखाया है, यहाँ, यहाँ मीडियम होता है या यहाँ मीडियम होता है, यहाँ सबसे ज़्यादा उत्पादन हो रहा है, यहाँ मीडियम उत्पादन हो रहा है गेहूँ का, और साउथ में बहुत कम उत्पादन हो रहा है। तो ये मैंने क्या दिखाया, ये हमने गेहूँ के उत्पादन का वितरण दिखाया, ठीक है। तो यही इसी चीज़ का अध्ययन करना क्या कहलाता है, Economical geography। यानी किसी भी चीज़ का आप उत्पादन कर रहे हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन जो, जो वितरण है अलग-अलग क्षेत्रों में, किसी भी एरिया पे, भूपृष्ठ पर, उसी चीज़ का अध्ययन करना क्या कहलाता है, Economical geography या aarthik bhugol, ठीक है। मैं मानता हूँ कि आप समझ चुके होंगे, ठीक है। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो गोड्स की डेफिनेशन के अनुसार economical geography makes a scientific investigation of nature of world areas in their direct influence on the productive of goods, ठीक है। किसी भी वस्तु का उत्पादन और उसका डिस्ट्रीब्यूशन का अध्ययन करना, ये आप Economical geography के अंदर आता है, ठीक है। इसी प्रकार से हम तीसरे स्कॉलर की डेफिनेशन देखते हैं जिनका नाम है आर ई मर्फी, ठीक है। आर ई मर्फी के अनुसार aarthik bhugol मानव के जीविकोपार्जन की विधियों में, यानी मानव अपना जीवन यापन कैसे कर पा रहा है उसकी जो विधि है, अलग-अलग विधि से अब मानव जीविकोपार्जन कर रहा है। कोई, कोई मानव, अ, सर्विस दे रहा है, ठीक है, कोई खेती कर रहा है, कोई पढ़ा रहा है, कोई कुछ ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन में लगा हुआ है, ठीक है, कोई कुछ और कर रहा है। तो उस सारी चीज़ों के अलग-अलग कार्य हैं, ठीक है, सभी के जीविकोपार्जन के अलग-अलग कार्य हैं। तो उन सारी जो विधियां हैं, जो अनेक विधियां हैं जीविकोपार्जन की, उनमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानताओं और असमानताओं का अध्ययन करता है, ठीक है। यानी aarthik bhugol मानव के जीविकोपार्जन की जो अनेक विधियां हैं उनका एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानताओं और असमानताओं का अध्ययन करता है, ठीक है। ये किसकी डेफिनेशन है, आर ई मर्फी की, ठीक है।
यही इंग्लिश में दे रखा है कि economic geography has to deal with similarities and differences from place to place in ways in ways people make a living. ठीक है, चलते हैं इसका। ठीक है, अभी हमने सारी डेफिनेशन देखी Economic Geography की। अब हम देखते हैं कि Economic Geography का स्कोप क्या है। ठीक है, यानी आर्थिक भूगोल का कार्य क्षेत्र क्या है, क्या-क्या चीज़ें हम आर्थिक भूगोल में पढ़ेंगे। ठीक है, इसे पढ़ने से पहले, इसका जो आर्थिक भूगोल का कार्य क्षेत्र पढ़ने से पहले अभी हम एक क्वेश्चन लगा के आते हैं। ठीक है, उसके बाद यानी जो हमने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन छोड़ा था उसको पहले करते हैं, क्योंकि अभी तक हमने जो बताया उससे वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाना है। ठीक है, उसके बाद फिर हम आर्थिक भूगोल के कार्य क्षेत्र पर आते हैं। तो अभी तक का जो मैंने डे-, डिश, जो भी आपका एक्सप्लेनेशन किया उससे आप ये क्वेश्चन बड़ी आसानी से लगा लेंगे। तो आप क्वेश्चन पढ़िए और जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन, आर्थिक भूगोल शाखा है किसकी? भौतिक भूगोल की, मानव भूगोल की, सांस्कृतिक भूगोल की, या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आप सिंसियरली इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप आसानी से लगा लेंगे कि आर्थिक भूगोल किसकी शाखा है। भौतिक भूगोल की शाखा तो है नहीं, क्योंकि मैंने जो बताया है भूगोल क्या होता है उसके दो हिस्से क्या कर रखे हैं, एक है भौतिक भूगोल या फिजिकल ज्योग्राफी और दूसरी तरफ बताया मैंने मानव भूगोल। तो ये जो आर्थिक भूगोल है वो किधर आता है? मानव भूगोल में बताया था मैंने। ठीक है, Economic Geography इधर आता है, तो ये किसका हिस्सा है? भौतिक भूगोल को है नहीं। सांस्कृतिक भूगोल मानव भूगोल का ही पार्ट है, culture geography is a part of human geography, तो ये किसका पार्ट है? Economic Geography आर्थिक भूगोल किसका पार्ट है? ऑप्शन बी। ठीक है, यानी मानव भूगोल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? ह्यूमन ज्योग्राफी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये क्वेश्चन नंबर सेकंड है, आर्थिक भूगोल में शामिल होता है क्या क्या शामिल होता है? प्राथमिक क्रिया, द्वितीय क्रिया, तृतीय क्रिया या ये सभी। Includes the economic geography, primary activity, secondary activity या Tertiary activity. अब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमें मिलेगा अपनी नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन में जो हम करने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलते हैं scope of economic geography पढ़ने। यहाँ हम पढ़ रहे हैं scope of economic geography, आर्थिक भूगोल का कार्य क्षेत्र। ठीक है, यानी जहाँ भी स्कोप लग जाता है ना, कि कोई आप चाहे ज्योग्राफी का स्कोप की बात करें, ह्यूमन ज्योग्राफी के स्कोप की बात करें, या यहाँ पर Economic Geography के स्कोप की बात करें, स्कोप क्या होता है कि हम उस सब्जेक्ट में क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं, किस-किस चीज़ों का अध्ययन करने जा रहे हैं, यानी उसका फैलाव कितना है। ठीक है, तो अगर हम Economic Geography की बात करें, आर्थिक भूगोल की बात करें, तो इस, इस आर्थिक भूगोल में हम सबसे पहले पढ़ेंगे resources, types and their distribution. ठीक है, हिंदी में अगर मैं बात करूं तो संसाधनों के प्रकार एवं वितरण स्वरूप। यानी आर्थिक भूगोल जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हम पढ़ेंगे कि रिसोर्सेज क्या होते हैं, संसाधन क्या होते हैं। ठीक है, रिन्यूएबल उनके टाइप्स देखेंगे, रिन्यूएबल रिसोर्सेज के क्या होते हैं, नॉन रिन्यूएबल क्या होते हैं। ठीक है, रिसोर्स रिच रीजन्स क्या होते हैं, यानी जहाँ पर बहुत सारा संसाधन है, ठीक है, जहाँ पर संसाधन प्रचुर मात्रा में है, वो कौन-कौन से रीजन है, और जहाँ पर संसाधनों की कमी है वो कौन-कौन से रीजन है, उनका डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे पृथ्वी के धरातल पर। या और ह्यूमन रिसोर्स की बात करेंगे, यानी मानव भी एक रिसोर्स है, एक संसाधन है, ठीक है। संसाधन क्या होता है, जिससे आप कुछ और प्रोड्यूस कर सको, जिससे आप कुछ ना कुछ बना सको या जिससे आपकी ज़रूरतें पूरी हो सकें, वो संसाधन होता है, वो रिसोर्स होता है, ठीक है। वैसे ही ह्यूमन भी एक रिसोर्स है, मानव खुद भी एक रिसोर्स है, ठीक है। तो उसका पोटेंशियल क्या है, ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है, किस किस तरीके से कंट्री वाइज उनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे Economic Geography में। ये आपके aarthik bhugol का कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। उसी प्रकार से हम पढ़ेंगे trends and pattern of economic geography, ठीक है, Economic activities, जो भी आर्थिक गतिविधियाँ हैं, आर्थिक गतिविधियों की प्रकृ-, प्रवृत्ति एवं स्वरूप पढ़ेंगे, ठीक है। यानी जो आर्थिक गतिविधि होती हैं, अनेक अलग-अलग प्रकार की आर्थिक गतिविधि हैं, उनकी प्रवृत्ति क्या है, उनका स्वरूप क्या है, वो कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। अगर हम उनको डिटेल में अगर इसको स्टडी करें कि Economic गतिविधि या आर्थिक गतिविधि क्या-क्या है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राथमिक Economic activities की, ठीक है। प्राथमिक Economic activities या Primary Economic activities सॉरी, तो ये वो गतिविधि हैं, इंसान, ये इंसान के वो कार्य हैं जो सीधा डायरेक्टली नेचर से लेता है, ठीक है। यानी इसका जो रॉ मटेरियल है, जो कच्चा माल है, वो सीधा कहाँ से मिल रहा है हमें, प्रकृति से। जैसे हंटिंग एंड गैदरिंग करना, जब इंसान पृथ्वी पर आया, ठीक है, तब वो ना तो खेती करना जानता था, ठीक है, ना ही वो किसी पढ़ाना जानता था या कुछ कोई और सेक्टर में तो था नहीं, ठीक है। वो केवल क्या करता था, हंटिंग गैदरिंग, ठीक है, जहाँ पर कोई पशु मिल गया उसको हंट कर देना, ठीक है, उसका शिकार कर लेना है, और उस सारी जो भी फल फूल हैं, जो कंदमूल जड़ मिल गई, जो भी फल फूल मिल गए, उन सभी को इकट्ठा करना। तो ये सारा जो काम है ये कहाँ से आता है, वो सीधा कहाँ से मिल रहा था उसे, वो सारी चीज़ें कहाँ से मिल रही थी, नेचर से, प्रकृति से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किस में आती हैं, प्राथमिक गतिविधि में, यानी ये सबसे शुरुआत की गतिविधि होती है जो इंसान सबसे पहले करता है, ठीक है। जैसे फिशिंग, ठीक है, मत्स्य पालन, या फॉरेस्ट्री, बागवानी, एग्रीकल्चर, खेतीबाड़ी, माइनिंग, ठीक है, खनन करना, ये सारी चीज़ें कहाँ, किसकी, कौन सी एक्टिविटी की पार्ट हैं, ये Primary Economic activity की पार्ट हैं, ठीक है। और जो लोग इन सारी एक्टिविटी में लगे हुए हैं, जो लोग फार्मर हैं, किसान हैं, जो लोग मत्स्य पालन वाले मछुआरे हैं, या जो लोग हंटिंग गैदरिंग करते हैं, या म-, खनन में लगे हुए जो भी लोग हैं, उनको क्या बोला जाता है, रेड कॉलर वर्कर, ठीक है। ये आप टर्म्स याद रखेंगे, रेड कॉलर वर्कर, ये सारी चीज़ें यूपी पीजीटी के ज्योग्राफी, यूपी पीजीटी में भी आ चुकी हैं, यूपी जीआईसी में भी आ चुकी हैं, ठीक है, यहाँ तक कि पीसीएस में भी आती हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो आप ये सारी चीज़ें ध्यान रखेंगे। प्राथमिक एक-, एक्टिविटी में जो भी लोग ल-, लगे होते हैं उनको क्या बोला जाता है, रेड कॉलर वर्कर्स, ठीक है।
इसी प्रकार से जो सेकेंडरी Economic activities के लोग हैं उनको ब्लू कॉलर वर्कर कहा जाता है, ठीक है। उनको क्या कहा जाता है? Blue collar worker. अब सेकेंडरी Economic activities होती क्या हैं? तो ये वो एक्टिविटीज़ हैं, यानी वो गतिविधि हैं, द्वितीयक आर्थिक गतिविधि वो गतिविधि हैं जिसका रॉ मटेरियल, जिसका कच्चा माल कहाँ से आ रहा है? Primary activities से आ रहा है। यानी जो हमने Primary activities देखी हैं अभी, प्राथमिक गतिविधि देखी, जैसे हंटिंग गैदरिंग, पशुपालन, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री, खेतीबाड़ी, ठीक है, कृषि या मत्स्य पालन, खनन, इन सब चीज़ से जो बन रहा है, जैसे खेती से अगर मैं एग्जांपल दूं तो जैसे आप कृषि करके आप गेहूं उपजा ले रहे हैं, तो जो गेहूं निकला वो क्या है? प्राथमिक गतिविधि का एक प्रोडक्ट है, ठीक है। प्राथमिक गतिविधि से आप निकाल के लाए हैं तो वो उनका प्रोडक्ट हो गया। लेकिन वही चीज़ सेकेंडरी एक्टिविटी में क्या हो जाती है, उसका कच्चा माल बन जाता है। जैसे अगर कृषि से आपने कॉटन निकाला, कपास निकाली, तो कपास से हम कपड़ा बनाएंगे, ठीक है। यानी कपास हमारे लिए क्या हो गया, कपास सेकेंडरी गतिविधि के लिए क्या हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, कच्चा माल हो गया। अब उसकी हम उसको ट्रांसफॉर्म करके हम क्या बना लेंगे, कपड़ा बना लेंगे। वो कैसे करेंगे, वो हम मैन्युफैक्चरिंग से करेंगे, ठीक है। तो कोई भी मैन्युफैक्चरिंग करना ये किस में आता है, सेकेंडरी Economic activity में आता है। कंस्ट्रक्शन का काम, जो बिल्डिंग्स वगैरह बन रही हैं, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं द्वितीयक आर्थिक गतिविधि में। इसी के साथ साथ एनर्जी जनरेशन, ठीक है, ठीक है, जो भी एनर्जी जनरेट हो रही है, renewable energy, non renewable energy, जितनी भी प्रकार की ऊर्जा का जो प्रोडक्शन हो रहा है वो सारा किस में आएगा, सेकेंडरी Economic एक्टिविटी में, ठीक है। और जो लोग इन सारी एक्टिविटीज़ में लगे हुए हैं उनको क्या बोला जाता है, ब्लू कॉलर वर्कर्स, ठीक है। अब बात करते हैं हम सी यानी Tertiary Economic activities की। तो तृतीयक आर्थिक गतिविधियां, ये वो गतिविधियां होती हैं जिसमें कुछ स्पेशलाइज्ड स्किल सेट की ज़रूरत होती है। यानी आपके पास कच्चे माल की आवश्यकता नहीं है, आपके पास हुनर की आवश्यकता है, ठीक है। यानी स्किल की ज़रूरत है आपको, ठीक है। क्या चीज़ चाहिए, स्किल चाहिए, ठीक है। तो ये कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे ट्रांसपोर्टेशन, ट्रेड, कॉमर्स, ठीक है, एजुकेशन, बैंकिंग, ये सारी जो सर्विस सेक्टर है वो लगभग मेजरली सर्विस सेक्टर इसमें आ जाता है तृतीयक गतिविधि में। और जो लोग इसमें लगे होते हैं उसको क्या बोला जाता है, पिंक कॉलर वर्कर्स, ठीक है, पिंक कॉलर वर्कर्स। अब कहीं-कहीं ऐसा दे रखा होता है कि केवल तीन एक्टिविटीज़ को ही डिफाइन कर रखा होता है, Primary, Secondary and Tertiary, ठीक है। लेकिन मेजरली जो Tertiary activities है, जो तृतीयक गतिविधि है, इसको दो फर्दर और बांटा जाता है, जिसे क्वाटरनरी भी बोलते हैं और क्वीनरी एक्टिविटी बोलते हैं, ठीक है। मैंने ये पांचों को अलग-अलग बताया है, ठीक है। तीन तो ये हो गई, लेकिन कुछ-कुछ किताबों में केवल तीन ही गतिविधियों का जिक्र किया गया है, ठीक है।
लेकिन मैं आपको पांचवा बताऊंगा। अब इसके बाद जो गतिविधि आती है वो है आपकी चौथी गतिविधि, ठीक है, क्वाटरनरी, क्वाटरनरी Economic activity. इसमें कौन-कौन लोग आते हैं? इसमें प्रशासन संबंधी सर्विसेज आती हैं, ठीक है। प्रशासन संबंधी जो सेवा है उसमें जो लोग लगे होते हैं वो सारे लोग इसमें आते हैं, उस इसके पार्ट हैं। इसमें जो मैंने बताया टर्सरी एक्टिविटीज़ में हेल्थ, एजुकेशन, इन सारी चीज़ें। अगर क्लासिफिकेशन तीन ही एक्टिविटीज़ तक दे रखा है, Primary, Secondary and tertiary, तो जो भी ये क्वाटरनरी और क्विनरी की मैं बात कर रहा हूँ, ये सारी एक्टिविटीज़ किसका पार्ट बन जाएंगे? टर्सरी Economic activities का। लेकिन अगर उसको फिर से बांट रखा है तो वो हेल्थ और एजुकेशन किसका पार्ट बन जाएगा? क्वाटरनरी का, ठीक है, क्लियर। इसमें इंफॉर्मेशन से संबंधित लोग भी आते हैं, एंटरटेनमेंट से संबंधित भी, ठीक है। ये सारी Economic activities किसका पार्ट है? क्वाटरनरी या चतुर्थक इकोनॉमिक, सॉरी आर्थिक गतिविधि, ठीक है। और इसमें जो लोग लगे होते हैं उनको क्या बोला जाता है? वाइट कॉलर वर्कर, ठीक है, वाइट कॉलर वर्कर। और जो लास्ट Economic activities है उसे बोला जाता है क्विनरी Economic activities. इसमें कौन लोग आते हैं? इसमें जो बड़ी-बड़ी एम एन सीज़ हैं, जो कम-, कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनीज हैं या बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, उनके सी ई ओस या एग्जीक्यूटिव्स आते हैं, ठीक है। फाइनेंशियल एडवाइजर्स आते हैं, ठीक है, वित्तीय सलाहकार आते हैं, लीगल कंसल्टेंट्स आते हैं, रिसर्च साइंटिस्ट, ठीक है, किसी भी रिस-, रिसर्चर्स जो भी साइंटिस्ट हैं वो सारे लोग इसी में आते हैं, ठीक है। और इन लोगों को क्या बोला जाता है? गोल्डन कॉलर वर्कर्स, ठीक है, गोल्डन कॉलर वर्कर्स। तो अभी हमारा ये सब क्या पढ़ रहे थे? ये हम उस जो aarthik bhugol है उसका कार्य क्षेत्र पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसी कार्य क्षेत्र का ये तीसरा पॉइंट है factors influencing the economic activities, आर्थिक गतिविधियों को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। इन सब चीज़ों का अध्ययन भी हम aarthik bhugol में ही करेंगे, ठीक है। जैसे कोई भी जो हमने Economic activities देखी, पांच तरीके की हमने Economic activities देखी, Primary, Secondary, Tertiary, Quaternary, Quinary, ठीक है। अब उन सब जो भी Economic activities हैं उनको प्रभावित करने वाले क्या-क्या कारक हैं, यानी वो किस-किस चीज़ों से अफेक्ट हो जाएंगे। तो इसको मेनली दो तरीके के, दो तरीके के कारकों में डिवाइड किया जाता है, अलग-अलग डिवाइड किया जाता है। पहला होता है ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, ठीक है, ज्योग्राफिकल फैक्टर्स यानी भौगोलिक प्रभाव, और, और वो दूसरी तरफ होता है नॉन ज्योग्राफिकल, यानी वो प्रभाव जो भौगोलिक प्रभाव नहीं है, ठीक है, या ह्यूमन फैक्टर भी कहा जा सकता है, ठीक है। ज्योग्राफिकल या भौगोलिक प्रभाव में देखें तो रिलीफ का प्रभाव पड़ेगा। जो रिलीफ यानी जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, किस तरीके का स्ट्रक्चर है, किस तरीके का स्लोप है, यानी आप प्लेन एरिया की बात कर रहे हैं या पठार की बात कर रहे हैं, समतल मैदान है या पठार है या पहाड़ है, तो ये सारी चीज़ें किस पे इफेक्ट डालेंगी, किस पे प्रभाव डालेंगी, आपकी आर्थिक गतिविधि पे, ठीक है। अगर मैदान होगा तो वहाँ की आर्थिक गतिविधि मेनली क्या होगी, वो मेनली आपकी एग्रीकल्चर होगी, ठीक है, एग्रीकल्चर हो सकती है, हस्बेंड्री हो सकती है। अगर पहाड़ का एरिया है तो वहाँ पे एग्रीकल्चर करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, वहाँ अगर एग्रीकल्चर होगा तो डिफरेंट टाइप से होगा, ठीक है, तो वहाँ आपका एनिमल हस्बेंड्री डोमिनेट करता है। इसी प्रकार से जहाँ प्लेट्यूज हो गए, जहाँ पठार होंगे, वहाँ मेनली क्योंकि पठारों में मिनरल्स ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है, खनिज ज़्यादा पाए जाते हैं, तो वहाँ पर किस तरीके की एक्टिविटीज़ होंगी, वहाँ पे आपकी सेकेंडरी एक्टिविटीज़ ज़्यादा होंगी, मैन्युफैक्चरिंग का काम ज़्यादा होगा, ठीक है, वहाँ पे आयरन स्टील इंडस्ट्री डेवलप होंगी, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री डेवलप होंगी, ये सारी इंडस्ट्री डेवलप होंगी, ठीक है। ऐसे ही अगर आप सॉइल एंड मिनरल्स का भी प्रभाव पड़ता है, मृदा का प्रभाव पड़ेगा आप आ, किसी भी Economic activity पे, ठीक है। क्लाइमेटिक प्रभाव पड़ेगा। क्लाइमेटिक फैक्टर्स क्या होते हैं, जैसे टेम्परेचर का प्रभाव, आपका प्रेसिपिटेशन, बारिश का प्रभाव, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं प्रेशर का, प्रेशर भी अपना इफेक्ट डालेगा, ठीक है, विंड पैटर्न अपना इफेक्ट डालेगा, ठीक है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं। ऐसे ही ड्रेनेज सिस्टम, ठीक है, रिवर सिस्टम है या नहीं है, ठीक है, रिवर फ्लो से आपका क्या होता है कि एनर्जी जनरेट होता है, तो ड्रेनेज सिस्टम का प्रभाव पड़ेगा, प्लांट्स एंड एनिमल्स का प्रभाव पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें किस में आ रही हैं, ये आपकी आ रही हैं ज्योग्राफिकल ज्योग्राफिकल फैक्टर्स में। इसी तरीके से नॉन ज्योग्राफिकल फैक्टर की बात करें तो कैपिटल आएगा, यानी अगर आपके पास पूंजी है, पैसा है, तभी आप कोई भी Economic activities लगा पाएंगे या स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। लेबर होनी चाहिए, लेबर एक इफेक्टिव लेबर होनी चाहिए, स्किल्ड लेबर होनी चाहिए, या कह सकते हैं आपको एक सस्ती लेबर होनी चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें मिल गई तब आपकी Economic activity बहुत जल्दी से प्रॉस्परस करेगी, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अच्छे होने चाहिए। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी कि आपकी बैंकिंग सुविधा कितनी अच्छी है, ठीक है, बीमा सुविधा कितनी अच्छी मिल रही है आसपास, ठीक है, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा डेवलप हो रखा है, गवर्नमेंट पॉलिसीज आपके फेवर में है या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो प्रभाव डालती हैं Economic activities पे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का अध्ययन भी हम aarthik bhugol के तहत करेंगे, ये भी aarthik bhugol के कार्यक्षेत्र में आ जाता है। और भी कुछ चीज़ें हैं जो aarthik bhugol के कार्यक्षेत्र में आती हैं, जैसे जो भी प्रॉब्लम्स हैं related to economic activities and their solutions. तो जो भी Economic activities हम कर रहे हैं उनसे रिलेटेड जो प्रॉब्लम सामने आएंगी समाज के लिए, ह्यूमन के लिए या उसके एनवायरनमेंट के लिए, उन सब चीज़ों का अध्ययन भी हम aarthik bhugol के तहत ही करेंगे और उनके लिए कुछ जो सॉल्यूशंस हैं वो हम देंगे, ठीक है, aarthik bhugol में। जैसे कुछ समस्याएं जैसे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन डेवलपमेंट, जैसे डेवलपमेंट जो विकास है उसका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कहीं पर बहुत ज़्यादा विकास हो जाएगा, कहीं पे डेवलपमेंट कम होगा, ठीक है, ग्रोथ कम होगी, कहीं पे ग्रोथ ज़्यादा हो जाएगी, तो उससे जो भी समस्याएं उत्पन्न होंगी, जैसे नक्सलिज्म का कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है, चाहे इंडिया की बात करें तो नक्सलिज्म कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहा है, किसकी वजह से, क्योंकि वहाँ डेवलपमेंट का रेट जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइक्वल है, वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है इंडिया में, तो उसकी वजह से नक्सलिज्म का कॉन्सेप्ट आया, या कुछ पॉलिटिकल फैक्टर्स भी उससे संबंधित हैं, ठीक है।
और भी कुछ कारण है, जैसे पॉवर्टी की समस्या आएगी, हंगर की समस्या आएगी, माल न्यूट्रिशन, ठीक है, कुपोषण की समस्या आएगी, पॉल्यूशन, माइग्रेशन, ठीक है, जो माइग्रेशन यानी प्रवास की समस्या, एक जगह से दूसरी लोग पलायन करेंगे और उसकी वजह से जो समस्याएँ उत्पन्न होंगी, जहाँ से लोग पलायन करके आए हैं और जहाँ पर लोग पलायन करके गए हैं, तो वहाँ पे दोनों लोग पे, दोनों जगह पे समस्याएं आएंगी। तो ये सारी चीज़ों का अध्ययन किसके तहत होगा? ये सारी चीज़ों का अध्ययन आपका aarthik bhugol के तहत होगा, ठीक है। aarthik bhugol में ही हम कुछ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे, जैसे आईएमएफ है, डब्ल्यूटीओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, ओईसीडी है, ठीक है, सार्क है, और भी कुछ मल्टीनेशनल इंस्टीट्यूट जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो उन सब चीज़ों का अध्ययन होगा। अब इससे संबंधित जो प्लान्स हम बनाएंगे, अब ये सारी समस्याएं हो गई या ऑर्गेनाइजेशंस हो गए, अब इन समस्याओं को दूर करने के लिए हम कुछ पॉलिसीज़ लेके आएंगे, कुछ प्लान फॉर्म करेंगे, प्लानिंग करेंगे। तो बहुत सारी प्लानिंग या जो मॉडल्स बन रहे हैं, नए नए मॉडल्स बनेंगे, ठीक है, या पॉलिसीज़ बनेंगी, उन सब चीज़ों का भी अध्ययन किसके अंतर्गत होगा? Economic geography के अंतर्गत होगा। तो ये सारा चीज़ किस, किस क्या है इसका economic geography का एक, ये सारा चीज़ economic geography का स्कोप बनाता है, ठीक है। चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ वापस। अभी तक हम सारा एक्सप्लेनेशन पढ़ चुके हैं, स्कोप वगैरह सब पढ़ा है। अब फिर से सारे क्वेश्चन सब पंद्रह सोलह क्वेश्चन इसी से हो जाने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, aarthik bhugol में शामिल क्या क्या होता है? प्राथमिक क्रिया, द्वितीय क्रिया, तृतीय क्रिया या ये सभी। तो आप करेक्टली आप बता सकते हैं कि प्राथमिक aarthik bhugol में ये सारी क्रियाएं आती हैं, प्राथमिक क्रिया भी आती है, द्वितीय क्रिया भी आती है और तृतीय क्रिया भी आती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो गया दैट इज ऑप्शन डी, यानी ये सभी, ठीक है, ऑल ऑफ दीज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, economic geography has to do similarity and differences from place to place in the base people make living, who has given definition of economic geography. ये आपकी डेफिनेशन है जो हम लिखा चुके हैं, आपको पढ़ा चुके हैं। तो आपको बस रिकॉल करना है कि जो मैंने तीन चार डेफिनेशन बताई थी, परिभाषाएं बताई थी economic geography की, तो उनमें से ये किसकी डेफिनेशन है। ऑप्शन है R E Murphy, S D Maurya, Goetz या एडम ब्राउन, ठीक है। या हिंदी में पढ़ते हैं, aarthik bhugol मनुष्यों के जीविकोपार्जन की विधियों में से एक स्थान से दूसरे स्थान पर पाई जाने वाली समानताओं और विषमताओं का अध्ययन है, ठीक है। aarthik bhugol की ये परिभाषा किसने दी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is R E Murphy, ठीक है। ये हम पढ़ चुके हैं अभी तक, एक बार फिर से आपको दिख, ये वाली डेफिनेशन मैं यहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ कि आर ई मर्फी के अनुसार aarthik bhugol मानव के जीविकोपार्जन की विधियों में से एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानताओं और समानताओं और असमानताओं का अध्ययन करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, aarthik bhugol के विषय क्षेत्र में शामिल है, यानी aarthik bhugol का जो विषय क्षेत्र है, यानी जो हम स्कोप अभी पढ़ा था, कार्य क्षेत्र या विषय क्षेत्र एक ही बात है, ठीक है। जो हमने इसको पढ़ा था उसमें क्या क्या शामिल होता है, किस किस चीज़ों का हम अध्ययन करते हैं aarthik bhugol में, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। पहला है भूतल यानी भूपृष्ठ, जो पृथ्वी की धरातल है, उस पर जो संसाधन पाए जाते हैं उनका मूल्यांकन करते हैं, क्या ये सही है? तो मैंने ये पहला ही पॉइंट डाला है कि रिसोर्सेज हम पढ़ते हैं, ठीक है, किस तरीके के रिसोर्सेज हैं, किस तरीके के संसाधन हैं, उनका वितरण किस तरीके से हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें aarthik bhugol में पढ़ते हैं हम, ठीक है। तो पहला गलत सही है। दूसरा, आर्थिक क्रियाओं की स्थानिक भिन्नता का विश्लेषण किया जाता है। जो आर्थिक क्रियाएँ होती हैं, ये भी हमने बताया, secondary, primary activity, secondary activity, tertiary activities, quaternary activities, quinary activity, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। तो उनका जो स्थानिक भिन्नता होगी, किस किस जगह पे कौन-कौन सी एक्टिविटी पाई जाएगी और उनका विश्लेषण करना, ये सारी चीज़ें ऑप्शन aarthik bhugol का विषय क्षेत्र में आती हैं, तो ऑप्शन बी भी करेक्ट है। तीसरा है आर्थिक विकास की योजनाओं का निर्माण करना, ठीक है, यानी इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट होना है उसकी पॉलिसीज़ बनाना, फ्रेमवर्क बनाना, ठीक है, प्लान्स बनाना, ये सारी चीज़ें भी बनती हैं, सॉल्यूशन होता है, ठीक है, तो ये भी सही है। तो इन aarthik bhugol के विषय क्षेत्र में क्या आता है, ये डी, ये सभी, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन डी, ठीक है, ऑल ऑफ these. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहे हैं निम्न में से किसने aarthik bhugol को आजीविका प्राप्त करने वाला मानव का अध्ययन किया है, ठीक है, निम्न में से किसने aarthik bhugol को आजीविका प्राप्त करने वाले मानव का अध्ययन किया है? A, A option A S D Maurya, option B Murphy, option C Marshall, option D Alexander. तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option C Marshall, ठीक है। मार्शल ने कहा है कि aarthik bhugol क्या है, aarthik bhugol वह सब्जेक्ट है जिसमें हम मानव जहाँ से आजीविका प्राप्त कर रहा है, जहाँ से पैसा प्राप्त कर रहा है, जीवन के जीने के लिए जो पैसे कमा रहा है या धन कमा रहा है या संसाधन कमा रहा है, उसका अध्ययन करना क्या कहलाता है, aarthik bhugol. तो ये किसने कहा है, मार्शल ने कहा है, ठीक है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर है option C that is Marshall, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रखा है कि ज्योग्राफी डेस बैथलैंड्स पुस्तक के लेखक कौन है, the author of the book geography der Badlands, ठीक है, इस पुस्तक के लेखक कौन है, option A Andree, option B Marshall, option C Murphy या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज एंड्री, ठीक है। इनकी बुक को हम दिखा देते हैं, ठीक है, ये इसकी बुक, ठीक है, ये बुक है इनकी, एंड्री हेडरिच सीयर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। आर्थिक क्रियाओं के प्रकार हैं, ठीक है, कितने प्रकार की आर्थिक क्रियाएँ होती हैं, क्या ये एक, एक, एक आर्थिक क्रिया होती है, दो तरह की आर्थिक क्रिया होती हैं, तीन तरह की या फोर, चार तरह की? तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज ऑप्शन डी, जो इस बुक में दे रखा है। लेकिन हमने कितने, कितनी तरह की आपकी आर्थिक क्रियाएँ पढ़ाई हैं, पांच तरह की, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे पांच तरह की आर्थिक क्रियाएं होती हैं। आप कोशिश करेंगे कि अगर आपके ऑप्शन में तीन दे रखा है, चार दे रखा है, पाँच दे रखा है, तो इन पे टिक कराएंगे जो भी मैक्सिमम हो इनमें से, ठीक है। अगर ऑप्शन में पाँच दे रखा है, पाँच आर्थिक क्रियाएं, तो आप उस, उस पर जाएंगे, ठीक है। अगर ऑप्शन में मैक्सिमम चार दे रखा है तो आप उस पर जाएंगे। तीन आपके ऑप्शन में केवल तीन तक दे रखा है, चार या पाँच नहीं दे रखा है, तो हम तीन को सही लगाएंगे, ठीक है। क्योंकि कई कई बुक्स में प्राइमरी गतिविधि होती है, primary activity, secondary activity, tertiary activity की बात हो रही होती है। केवल इन्हीं तीन एक्टिविटीज़ को प्र-, अ, गतिविधि माना जाता है, आर्थिक क्रियाएं माना जाता है। लेकिन हमने दो और पढ़ाई हैं आपको, क्वाटरनरी एंड क्विनरी, ठीक है। अब इनमें से जो भी आपके पास हो, अगर तीन आ रहा है तो तीन लगाइएगा, मैक्सिमम तीन है। चार गतिविधि अगर ऑप्शन में दे रखी हैं तो चार पे टिक लगाइएगा, और अगर पाँच दे रखी हैं तो आप मैक्सिमम पे पाँच पे लगाएंगे, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। aarthik bhugol का अर्थ है, ऑप्शन ए आर्थिक क्रियाओं का भौगोलिक अध्ययन करना, प्रादेशिक अध्ययन करना, क्रमबद्ध अध्ययन करना, या ये सभी अध्ययन करना, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option A, यानी आर्थिक क्रियाओं का भौगोलिक अध्ययन करना। aarthik bhugol में हम क्या पढ़ेंगे? आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करेंगे ना, ठीक है। प्रादेशिक अध्ययन तो नहीं करेंगे, रीजनल किसी भी हर रीजन के प्रादेशिक अध्ययन क्या होता है, इसे इंग्लिश में रीजनल ज्योग्राफी बोला जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि रीजन वाइज रीजन स्टडी की जाती है। जैसे एक ये रीजन है, ठीक है, इंडिया का रीजन हो गया, या SAARC Indo South East Asia का रीजन हो गया, दूसरा एक साउथ वेस्ट एशिया का रीजन हो गया। तो इन रीजन वाइज रीजन स्टडी करना, उसमें सारी चीज़ें पढ़ना है। हम सोशल भी पढ़ेंगे, सोशल एस्पेक्ट में भी पढ़ेंगे, इकोनॉमिक एस्पेक्ट में भी पढ़ेंगे, पॉलिटिकल एस्पेक्ट में भी पढ़ेंगे, सारी रीजन की बात है। तो वो तो हो गया प्रादेशिक अध्ययन। लेकिन हम aarthik bhugol में क्या करते हैं, केवल आर्थिक क्रियाओं का भौगोलिक अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो इसका आठ का क्वेश्चन नंबर आठ का कौन सा ऑप्शन सही हो गया, that is A, option A. Meaning of economic geography is geographical study of economic activities, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं में शामिल है, ये मैं बहुत अच्छे से बता चुका हूँ, ठीक है। तो प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं में क्या शामिल होगा, कृषि शामिल होगी, पशुपालन, खनन या ये सभी, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आप बैक करके देख लीजिएगा अगर आपको रिकॉल नहीं हो पा रहा है वीडियो, ठीक है, और याद कर पा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। इस तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ ऑप्शन डी, ठीक है। यानी प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं में कृषि भी आती है, एग्रीकल्चर भी आता है, पशुपालन करना भी आता है, हंटिंग गैदरिंग भी आती है। हंटिंग गैदरिंग का मतलब शिकार करना, ठीक है, प-, जो भी संग्रहण करना, सारी चीज़ें जो मिल रही हैं। गैदरिंग का मतलब होता है जो भी जहाँ से जो चीज़ें मिल पा रही हैं उसको इकट्ठा कर लेना, ठीक है, वो भी इसका पार्ट है। मत्स्य पालन भी इसका पार्ट है, मछली पालन भी, ठीक है, खनन करना भी इसका पार्ट है, पशुपालन भी इसका पार्ट है। यानी प्राथमिक आर्थिक गतिविधि वो गतिविधि होती हैं जो डायरेक्टली नेचर से प्राप्त होती हैं, ठीक है। अब इसमें आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ में जो लोग लगे होते हैं उनको क्या बोला जाता है? उनको red collar worker, red collar worker बोला जाता है, वाइट कॉलर वर्कर बोला जाता है, या गोल्डन कॉलर वर्कर बोला जाता है? ये आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन डाल के उसका आंसर लिखेंगे कि क्वेश्चन नंबर नाइन में जो लोग लगे होते हैं प्राथमिक आर्थिक गतिविधियों में, उनको क्या बोला जाता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो गया option D, all of this. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन, द्वितीयक आर्थिक क्रियाओं में शामिल है। द्वितीयक आर्थिक क्रिया यानी Secondary Economic Activities, इनमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए है विनिर्माण उद्योग, ऑप्शन बी निर्माण कार्य, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ए ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option C, ठीक है। इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर का काम भी आता है, मैन्युफैक्चरिंग का काम भी आता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, एनर्जी का, एनर्जी बन रही है कहीं पे, ठीक है, ऊर्जा का उत्पादन करना, ये भी इसका पार्ट हो जाता है द्वितीय आर्थिक गतिविधि का, ठीक है। तो इसका ऑप्शन करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, एनर्जी जनरेशन, ये सारी चीज़ें इसी में आती हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन की। क्वेश्चन नंबर इलेवन, शोध को किस आर्थिक क्रिया में शामिल किया जाता है? शोध का अर्थ होता है in which economic activities is research included. हम रिसर्च पूछ रहे हैं कि रिसर्च किस एक्टिविटी में आती है, यानी कोई खोज कर रहा है, साइंटिस्ट है, ठीक है, तो वो किस आर्थिक गतिविधि में आएगा? क्या वो प्राथमिक क्रिया में आएगा, द्वितीय क्रिया में आएगा, तृतीयक में आएगा या चतुर्थक में आएगा, ठीक है। तो रिसर्च प्राथमिक में नहीं आएगा, द्वितीयक में नहीं आएगा, कुछ बन नहीं रहा है, कुछ पैदा नहीं कर रहा है, ठीक है। तृतीयक में सेवा नहीं दे रहा है, वो क्या कर रहा है, चतुर्थक काम कर रहा है, ठीक है। क्वाटरनरी साइंस यानी रिसर्च का काम कर रहा है, एकेडमिक्स का काम कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन का काम करने वाले लोग, ये सारे लोग किस में आ जाते हैं, चतुर्थक क्रिया में आ जाते हैं, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन में पंचम भी दे रखा होता तो हम चतुर्थक पे टिक नहीं करते, तो हम पंचम की तरफ जाते हैं, ठीक है, क्विनरी की तरफ जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तृतीय आर्थिक क्रियाओं में शामिल है। जो तृतीय आर्थिक क्रियाएँ होती हैं उसमें क्या-क्या चीज़ शामिल होती हैं? ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी संचार, ऑप्शन सी प्रशासन, या ये सभी, ठीक है। जो तृतीय गतिविधि है, आर्थिक गतिविधि है, उसमें क्या-क्या शामिल होता है? इंग्लिश में भी थोड़ा पढ़ दे रहे हैं। Tertiary economic activities include trade, communication, administration या ऑल ऑफ these. तो इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option D, यानी सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। ट्रेड यानी व्यापार भी टर्सरी Economic Activities का ही पार्ट है, सर्विस सेक्टर का ही पार्ट है। कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ये सारी चीज़ें टर्सरी का ही पार्ट है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन भी आप टर्सरी में भी आता है, प्लस ये क्वाटरनरी में भी आता है। अगर पाँच तक डिवीज़न किया जाए तो क्वाटरनरी में आएगा, वैसे ये टर्सरी में आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऑल ऑफ this, यानी बारह भी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो गया, कोई ऑप्शन डी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ।
चतुर्थ क्रियाओं में शामिल है, ठीक है। क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ में क्या क्या शामिल है? विज्ञान, तकनीक, कला या ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो करेक्ट आंसर है that is option D, ठीक है। चतुर्थ क्रियाओं में आपका विज्ञान भी आएगा, तकनीक भी आएगी, कला भी आएगी, ठीक है। Quaternary economic activities include science, art, technique, ठीक है, ऑल ऑफ these. तो इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑल ऑफ these. Question number fourteen, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ठीक है, या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई किस आर्थिक क्रिया में शामिल किया गया है, ठीक है। Primary activities में, प्राथमिक क्रिया में, द्वितीय क्रिया में, तृतीय क्रिया में या चतुर्थ क्रिया में। तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता आपको पता होगी कि आपकी प्राइमरी में तो वैसे भी नहीं आ सकती, सेकेंडरी में कुछ बना नहीं रहे हैं, टर्सरी या चतुर्थक में कंफ्यूजन हो सकता है। तो आप ये जो नई नई चीज़ें हैं जिसमें टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, जिसमें साइंस की बात हो रही है, जिसमें कला की बात हो रही है, रिसर्च की बात हो रही है, एडमिनिस्ट्रेशन की बात हो रही है, आप कोशिश करेंगे ये हायर से हायर में आप रखने की कोशिश करेंगे। तो इनमें सबसे ज़्यादा ऊंचा किसका स्थान है? चतुर्थक का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किस में आएंगी? क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ में आएंगी, ठीक है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसका पार्ट है? क्वाटरनरी एक्टिविटी का पार्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। निम्न में से किस विद्वान ने आर्थिक भूगोल को वाणिज्य भूगोल से पृथक किया है, ठीक है। तो ये कौन से विद्वान हैं जिन्होंने Economic Geography को कॉमर्शियल ज्योग्राफी से अलग किया है, ठीक है। पहले क्या था? कॉमर्शियल ज्योग्राफी, वाणिज्य ज्योग्राफी ही थी, बाद में उससे अलग अपनी एक बुक लेके आए ये विद्वान और इन्होंने इस पूरी बुक को एक नया, मतलब पूरी सब्जेक्ट, एक नई सब्जेक्ट बना के रख दी। तो उनका नाम क्या है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर है that is option A, ठीक है, गोड्स। इनकी हम डेफिनेशन पहले कर चुके हैं इसी वीडियो में, ठीक है, तो वो आप देख लीजिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर गोड्स के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। एज अर्ली एज इन 1882, 1882 में एक ये जर्मन स्कॉलर थे, ठीक है। गोड्स कौन थे? जर्मनी के थे। उन्होंने डिफाइन किया है Economic Geography को, परिभाषित किया है किस तरीके से। He defined economic geography as a scientific investigation of the nature of world areas in their direct influence of goods, ठीक है। यानी सारे जो वर्ल्ड एरियाज हैं, वर्ल्ड के जो विश्व के हिस्से हैं, विश्व के जो रीजन्स हैं, उनको साइंटिफिक तौर पे यानी वैज्ञानिक तौर से उनका इन्वेस्टिगेशन किया जाए और वहाँ पे देखा जाए कि किन किन वस्तुओं का इन्फ्लुएंस है, ठीक है, कौन कौन सी वस्तुएं वहाँ पैदा हो रही हैं और उनका प्रभाव किस तरीके से है। तो ये इस चार, इन, इस चीज़ को पढ़ना क्या कहलाता है? Economic Geography कहलाता है, ठीक है। ये गोड्स ने अपनी डेफिनेशन दी है Economic Geography की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आर्थिक भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, ठीक है। तो आर्थिक भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया है आपके क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो करेक्ट आंसर है that is question option B, यानी एफ जॉन्स ने, ठीक है। The term economic geography was first used by F Jones. Question number seventeen, और ये आपका लास्ट क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो का, ठीक है। इसके बाद इसी के, इसी यूनिट के एक वीडियो और आएगा, उसके बाद अगली यूनिट, ठीक है। इसी प्रकार से हम पूरा सिलेबस खत्म करेंगे।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, स्वतंत्र शाखा के रूप में आर्थिक भूगोल का विकास प्रारंभ हुआ, कब प्रारंभ हुआ है? ठीक है, स्वतंत्र शाखा के रूप में आर्थिक भूगोल कब से जन्मा है? ठीक है, पहले किसका पार्ट था? कॉमर्शियल ज्योग्राफी, कॉमर्शियल ज्योग्राफी का, जिसे गोर्ज ने अलग कर दिया, Economic geography बना दिया। ठीक है, और ये हुआ कब से है? तो ये उन्नीसवीं शताब्दी से हुआ है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद हुआ है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हुआ है, या उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से हुआ है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option B, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद। ठीक है, 1918 के बाद से ही, या 1918 या 1920 कह सकें, ठीक है, यानी नाइनटीन ट्वेंटीज़ के दशक से, 1920 के दशक से ही आर्थिक भूगोल एक नई शाखा के रूप में जन्म लिया, मानव भूगोल की एक नई शाखा बन गया। ठीक है, तो यहाँ पर आपका वीडियो खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है, दोस्तों के शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जाइएगा। ठीक है, thank you, जय हिंद।